जी हाँ दोस्तों, मैं कुमार और आप देख रहे हैं Arunz Creation. आज का वीडियो है स्पेशली Waveform को कैसे रीड करना है और हमारे पास जो Scopes होते हैं वीडियो में तो उनको हम, उनका यूज़ क्या है, इनको हम कैसे यूज़ करेंगे, जिनका मैं वन बाय वन जो है tutorial बनाने वाला हूँ। तो ये जो आप Scopes जो होते हैं जैसे waveform, RGB parade, vector scope, histogram, C I A, chromaticity, ये जो सारे Scopes होते हैं जिनके ज़रिए हमें वीडियो के Exposure की जानकारी मिलती है या फिर हमें कलर्स की जानकारी मिलती है। आज जो मैं डिस्कस करना चाहूँगा कि Waveform को हम कैसे रीड करेंगे और Waveform की इतनी इंपॉर्टेंस क्यों है और Waveform के ज़रिए जो है हम बहुत ही अच्छी color grading करने का लायक हो जाएंगे अगर हम Waveform को अच्छे से रीड करना सीख लेते हैं। तो ये है जो है Waveform. तो मैंने इसका स्क्रीनशॉट लेकर रखा हुआ है कि ये जो है Waveform. अगर हम Waveform को बड़े ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे एक आपको वैल्यूज़ नज़र आएंगी। यहाँ पे जो ज़ीरो से लेके वन ज़ीरो टू थ्री तक ये जो है ग्राफ है। ये जो ग्राफ है क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, हमें किसी भी फुटेज को जब हम क्लिक करते हैं, कैप्चर करते हैं या फोटो को कैप्चर करते हैं, वीडियो कैप्चर करते हैं, तो Waveform जो है हमें Exposure की जानकारी देता है कि वीडियो में Exposure कैसा है, ओवर एक्सपोज फुटेज है, अंडर एक्सपोज फुटेज है, या नॉर्मली आपका जो है जितना आपको Exposure चाहिए उतना है। अगर इस Waveform को ध्यान से देखें, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन्स हैं। इन हॉरिजॉन्टल लाइन्स को जो हम कहते हैं जोन्स, इन जोन्स को मैंने जो है पांच तरह के जोन हैं उनमें डिवाइड करा हुआ है। तो जो इसका बेस पार्ट है जो है ज़ीरो, वहाँ पे हमें ब्लैक शो होगा। अगर हमें किसी भी फोटो में ब्लैक को चेक करना है या shadows को चेक करना है, उसका जो बॉटम पार्ट होगा Histogram का या फिर Waveform का, तो इस बॉटम पार्ट से हमें जो है जो है shadows और ब्लैक की जानकारी मिलेगी। और इसके ऑपोजिट जो ऊपर सबसे टॉप के ऊपर यहाँ पे है कंप्लीट जो है वाइट और उसके जस्ट नीचे है Highlight. ऊपर वाला जो पोर्शन है Highlight और वाइट को रिप्रेजेंट करता है और सेंटर में हमारे पास होती है Midtone, जो कि स्पेशली जिसको हम बोलते हैं स्किन टोन। तो ये जो पांच जोन है, इन्हीं जोन को ध्यान में रखते हुए हम जो है Waveform को जो है रीड करते हैं। मेरे पास कुछ रियल टाइम फुटेज है, उनको मैं प्ले करना चाहूँगा और दिखाना चाहूँगा कि कैसे जो है Waveform प्ले होती है। तो यहाँ पे कुछ है मेरे पास, तो तो ये है Waveform. तो जैसे इस फुटेज को मैं प्ले करूँगा तो इसका जो देखिए ये Waveform है, इसका Waveform भी प्ले होगा जब मैं वीडियो को प्ले करूँगा साथ साथ, ये देखिए। तो इस चीज़ से हमें क्या जानकारी मिलती है कि जैसे जो Waveform है यहाँ पे ज़ीरो से वन ज़ीरो टू थ्री के बीच में ये वैल्यूज जो है आ रही हैं और इसके बीच में जो ग्राफ बिल्कुल सेंटर में है। सेंटर में मतलब ये है कि हमारे पास जो फुटेज की क्वालिटी है उसमें ना तो फुटेज बहुत ज़्यादा अंडर एक्सपोज है, ना तो बहुत ज़्यादा ओवर एक्सपोज है। हमें इसको टारगेट हमने किया हुआ है Midtone के ऊपर। जब कहीं भी हम जो शूट करते हैं तो हमें इस चीज़ का खास ध्यान रखना है कि जो Exposure है वो जो है Midtone के आसपास ही हमारा होना चाहिए। तो ये एक फुटेज है मेरे पास, तो जैसे मैं इसको प्ले करूँगा तो आप देखेंगे कि जैसे जैसे फुटेज प्ले हो रही है तो उसके साथ जो है waveform भी प्ले हो रही है। तो जब कहीं भी इसके अंदर हम जब काम करेंगे, काम करते वक्त हम जो है waveform की तरफ ध्यान से फोकस जो करेंगे। मैंने एक नोट लिया, नोट के ऊपर जैसे बहुत ही फेड फुटेज है, लॉग फुटेज है, इसके अंदर मैं contrast डालना चाहता हूँ, तो मैंने GAIN को इंक्रीज़ करा। यहाँ से इंक्रीज़ करेंगे तो देखिए यहाँ पे जो है लाइट बढ़नी शुरू होगी। जैसे जैसे ग्राफ ऊपर की तरफ टच होगा तो इंडिकेट करेगा कि यहाँ पे जो है फुटेज जो है ओवर एक्सपोज हो रही है। तो LIFT के अंदर मैंने shadows को ऐड करा, तो इसके अंदर देखिए contrast जितना मर्जी आप ऐड कर सकते हैं, और आपका जो ध्यान रहेगा हमेशा waveform की तरफ रहेगा कि waveform को ध्यान में रखते हुए आपको जो है contrast ऐड करना है या फिर LIFT, GAIN और GAMMA यूज़ करेंगे। मैंने एक और नोट लिया और यहाँ पे इस बार जो है मैं contrast को ऐड करूँगा। ये देखिए जैसे जैसे मैं कोई भी इसमें जो है काम कर रहा हूँ Exposure को लेके, और उसका इफेक्ट सीधा सीधा waveform के ऊपर आ रहा है। तो waveform हमें क्या रिप्रेजेंट करती है किसी भी फुटेज के अंदर, उस फुटेज का Exposure क्या है, मीन्स कि उसके अंदर लाइट की वैल्यू क्या है, ब्राइटनेस कितनी है उसके अंदर। तो और जो हम फुटेज लेते हैं ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो ये देखिए ये फुटेज है मेरे पास, और इसमें एक बहुत ही अच्छा फीचर है, जब कहीं भी हम आ, किसी भी waveform को यूज़ करते हैं तो ख़ास तौर पे आ, जब मैं बात करूंगा davinci Resolve की, यहाँ पे आएगा डिस्प्ले क्वालिफायर, इसके सेटिंग में जाएंगे डिस्प्ले क्वालिफायर फोकस। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको डायरेक्टली फुटेज के ऊपर जाना है। किसी भी पार्ट के ऊपर क्लिक करिएगा तो आपको यहाँ पे एक राउंड शेप का इंडिकेटर आपको दिखाई देगा, जो कि इंडिकेट कर रहा है उस उस खास जो एरिया की जो है टोनल वैल्यू को जो है रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये जो है एक shadow का पार्ट है या फिर एक Highlight का पार्ट है। इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, waveform को ध्यान में रखते हुए हर एक चीज़ को जो हमें एडिट करना है फुटेज की। सपोज करें कि मुझे इसके अंदर जो है contrast को इंक्रीज़ करना चाहता हूँ, मैंने एक नई नोड ली हुई है पहले से ही और contrast को मैंने इंक्रीज़ करा और contrast को इंक्रीज़ करा और pivot को मैं जैसे यूज़ करूँगा, जैसे कि मैंने अपने वीडियो में बताया हुआ है pivot के, तो ये देखिए जैसे जैसे मैंने इसको यूज़ कर रहा हूँ तो उसका इफेक्ट सीधा सीधा कहाँ पे आ रहा है, फुटेज के ऊपर और सीधा सीधा waveform के ऊपर आ रहा है। बाई चांस हमारी अगर फुटेज बहुत ही अंडर एक्सपोज है, ब्लैक है, तो ये जो होगा waveform नीचे की तरफ शिफ्ट हो जाएगा, तो हमें वहाँ से इंडिकेट होगा कि ये फुटेज जो है अंडर एक्सपोज है। मैंने कंट्रोल जेड करा। अगर ये फुटेज ओवर एक्सपोज है, इसको मैं ऊपर की तरफ शिफ्ट करूँगा, ऐसे ड्रैग करूँगा, तो इससे हमें ये पता चलेगा कि फुटेज जो है ओवर एक्सपोज है। जब कहीं भी आ, हम काम करना स्टार्ट करते हैं davinci Resolve के अंदर, तो waveform एक ऐसा टूल है जो आपको हेल्प करेगा कि आ, आपको अच्छे से Exposure कैसे मेंटेन करना है किसी वीडियो के अंदर, और उसी Exposure को ध्यान में रखते हुए और हम जो है color grading की तरफ अप्रोच करेंगे। Exposure बहुत ही इंपॉर्टेंट क्यों है? अगर हमें Exposure में गलती करेंगे तो एंड ऑफ द रिजल्ट जो होगा हमारे पास अच्छा नहीं आ पाएगा। तो waveform है, waveform को फॉलो करिए। Waveform कैसे रीड करनी है जो कि मैंने आपको बताया है कि इसका जो बॉटम पार्ट है वहाँ पे सारे कंप्लीट ब्लैक और shadows होते हैं। टॉप का पार्ट में जो है हमेशा जो होते हैं Highlight और वाइट होते हैं। Midtone जो हमेशा जो रहते हैं हमारे सेंटर पार्ट में रहते हैं। इस तरह आपको जो है waveform को रीड करना है। बने रहिए Arunz Creation के साथ। अगर आप Arunz Creation के साथ davinci Resolve के क्लासेस लगाना चाहते हैं तो हमें कॉल करिए दिए गए नंबर पे, और आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Thank you friends, keep watching Arunz Creation.